Hey guys, welcome back to my channel. I am Shreyashi और you watching my channel Shreyashi's Tips. Friends, मैं interior designer हूँ, बट interior decoration के साथ साथ ढेर सारे ब्यूटी रिलेटेड वीडियोस भी मैं डालती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है मेल हो या फीमेल, जो भी जॉब के साथ रिलेटेड हो, खुद को केयर करना भी चाहिए, क्योंकि आफ्टर ऑल हम लोग खुद को भी प्यार करते हैं। इसलिए मैं ब्यूटी रिलेटेड वीडियोस भी डालती हूँ। अगर आप नए हैं मेरे चैनल में तो सब्सक्राइब माय चैनल और उसके साथ साथ बाजू में जो बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिएगा अगले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। फ्रेंड्स, आज के जो वीडियो है एकदम से उन लोगों के लिए है जो ऐसे interior designer खुद का काम स्टार्ट करना चाहते हैं या खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं। तो पहले मैं दो पॉइंट पे बात करना चाहती हूँ और उसके बाद में कुछ ऐप्स के बारे में शेयर करूँगी, ऐप्स शेयर करूँगी आप सबसे, क्योंकि कुछ ऐप्स है जो as a beginners interior designer के तौर पे आप काम स्टार्ट करें और एज ए बिगिनर्स आपके पास ए, कुछ ऐप्स जो होना चाहिए, कुछ ऐप्स है जिसके ऊपर आपको काम करना, आपको सीखना ही होगा या आपको वो ज़्यादा यूज़फुल होगा, काम करने में आसान होगा। तो चलिए पहले दो टॉपिक पर बात कर लेते हैं। वन नंबर वन, सुनने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा बट ये फैक्ट है, आज के दिन में ज़्यादातर interior designer जॉबलेस है। अगर आप इंटीरियर डिज़ाइनिंग के कोर्स कर लेते हो, ख़त्म कर लेते हो और उसके बाद आपको मिल जाए जाते हैं एक जॉब, तो आप सिक्योर हो गए हैं। बट अगर आपके पास जॉब नहीं है तो, तो आपको ये जो इंटीरियर डिज़ाइनिंग का जो इंटीरियर डिज़ाइनिंग के जो ये काम है इसको आपको बिजनेस के तौर पे लेना है। आज के दिन में इंटीरियर डिज़ाइनिंग का जो काम है बहुत ज़्यादा ट्रेंड में आ गए हैं। ज़्यादा से ज़्यादा जो फ्लैट ओनर है, मकान ओनर है, वो लोग डेकोरेशन करना चाहते हैं, बट मार्केट में कंपटीशन है वो भी बहुत ज़्यादा हाई है। तो ये प्रैक्टिकल बात है कि आज आपके पास काम है तो कल भी होगा, ये कोई इसका कोई गारंटी नहीं है। तो point number two, point number two में आपको खुद को पूछना है, खुद को क्वेश्चन करना है, जो आप जो इस बिज़नेस में आना चाहते हैं, इस काम में आना चाहते हैं, तो इसके लिए आपका पैशन किस हद तक है, क्योंकि ये जो डेकोरेशन वाले ये जो काम है इसके लिए आपको आपका पैशन होना चाहिए। ये ऐसा ही नहीं होता है, इसके लिए आपका प्यार होना चाहिए, इस काम के लिए पैशन होना मस्ट है और उसके साथ पेशेंस होना चाहिए। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आप एक डिज़ाइन तैयार कर लेते हो और उसके अकॉर्डिंग जो मटेरियल आपको चाहिए होते हैं वो मार्केट में अवेलेबल नहीं है। जैसे कि मुझे ही कुछ दिन पहले हुआ था, जो मटेरियल मुझे चाहिए वो मुझे मिला नहीं, क्योंकि तब लॉकडाउन चल रहा था और ऑर्डर देने पर भी मुझे मिला नहीं। जब कोई डिज़ाइन आपके दिमाग में घुस जाते हैं ना, तो उसको निकल कर बाहर करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बट करना पड़ा और उस टाइम पेशेंस होना ज़रूरी है।
अगर आपके पास पेशेंस है, पैशन है इस काम के लिए, तो आप ज़रूर इस काम में आ जाइए और स्टार्ट कर दीजिए, जॉब मिले या ना मिले। क्योंकि आज के दिन में इंटीरियर डिज़ाइनिंग ऐसे एक काम है जिसका ग्राफ आगे जा रहे हैं। कुछ ऐप्स के बारे में बताऊंगी जो फ्री ऐप्स है और हर कोई interior designer जो बिगिनर्स है खास करके उसके पास होना ही चाहिए। जैसे कि कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट ऐसे एक ऐप है जि, जिसमें आपको कुछ भी स्केच कर सकते हैं और उसके साथ साथ नोट कर भी कुछ भी रख सकते हैं।
यहाँ पर ड्रॉ करने के लिए बहुत सारे टूल बार दिया गया है। आप पेंसिल साइज़ को छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं और उसके साथ साथ यहाँ पर देखिए कलर्स व्हील भी है। आप उसके साथ ग्राफ पैड को चेंज भी कर सकते हैं, जैसे चाहिए आप वैसे ले सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन हैं यहाँ पर।
दूसरा है home styler app. Google Play Store में जाके आप होम स्टाइलर ऐप को डाउनलोड कर लीजिए।
यहाँ पर बहुत सारे एम्प्टी रूम्स हैं जिसको आप डेकोरेट कर सकते हैं और उसके साथ साथ दो ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। तो देखिए आप कैमरा से पिक ले सकते हैं, खुद का घर के पिक ले सकते हैं, उसको डेकोरेट कर सकते हैं और गैलरी से पिक लेने का भी यहाँ पर ऑप्शन है।
खुद का घर भी डेकोरेट कर सकते हैं, खुद के घर की जो पिक्चर्स लेकर खुद का घर यहाँ पर डेकोरेट कर। तीन नंबर है colours, colours with Asian Paints. Asian Paint के जो ऐप्स है इसमें जो कलर सबको मिल जाएगा देखने में बिल्कुल एकदम से ओरिजिनल कलर है। और कलर कॉम्बिनेशन के लिए आप इस ये जो ऐप है इसको आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कौन से कलर के साथ कौन से कलर जाता है, अच्छा लगता है तो आप इसको यूज़ कीजिए, ये बहुत अच्छा है। स्टार्टिंग में थ्री डी डिज़ाइन हैंडल करने के लिए मैं जो रूम प्लानर ऐप आते हैं गूगल प्ले स्टोर में जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसको आप पहले हैंडल कर लीजिए। ये भी परचेस करना पड़ता है यहाँ पर, बट परचेस किए बिना आप इसको डाउनलोड कर कीजिए। यहाँ पर कुछ फ्री टूल्स मिलेगा, फ्री टूल से आप काम चला लीजिए, आपका काम चल जाएगा। और जितना आप इसको यूज़ करेंगे आपको आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल वो हाई होगा, क्योंकि इससे आपका जो एक मिनिमम जो एक डिज़ाइन का जो आइडिया वो आ जाएगा। जैसे कि अगर आपको एक बेडरूम डिज़ाइन करना हो तो एक बेडरूम का मिनिमम साइज़ कितना होना चाहिए, जिसे जिसे आपको आपका बेडरूम में एक किंग साइज़ का एक बेड हो, एक वार्डरोब हो या एक नाइट टेबल आना चाहिए। तो इस तरह से कितना उसका जो मेजरमेंट कितना होना चाहिए, या वन बी एच के एक फ्लैट आपका अगर आपको क्रिएट करना हो तो इसका मेजरमेंट कितना होना चाहिए, आप किस तरह से उसको डिज़ाइन कर सकते हो, तो इस डिज़ाइन को आप अच्छे से यहाँ पर कर सकते हो।
तो एकदम से लास्ट में मैं ऐसे एक 3dsoftware के बारे में बताऊंगी जो बिल्कुल फ्री है, रेंडर का ऑप्शन है, इसका जो रियलिस्टिक विजुअलाइजेशन है बहुत ज़्यादा शार्प है। तो गूगल में जाके आपको सर्च करना है होम स्टाइलर डॉट कॉम और इसमें आपको साइन इन करना है। आप इसको ट्राई कीजिए, एकदम से फ्री है और आप जैसे चाहो ऐसे वैसे डिज़ाइन यहाँ पर कर सकते हो। 3dsoftware के ऊपर कुछ ट्यूटोरियल टाइप की वीडियोस मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आपको लगता है कि इसके ऊपर और भी कुछ वीडियोस आपको चाहिए, आपको ज़रूरत हो, तो मेरे जो कमेंट सेक्शन है वीडियो के नीचे वहाँ पर कमेंट करके बताइए। अगर आपके कमेंट ज़्यादा आते हैं तो इसके ऊपर मैं वीडियो अपलोड करूँगी ट्यूटोरियल के हिसाब से, तो कमेंट करके बता दीजिए। और आज के वीडियो कैसा था, अगर यूज़फुल लगा तो लाइक कर दीजिएगा और उसके साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay, bye bye.